मुंह के छाले एक सामान्य समस्या है जो लगभग सभी लोगों को कभी न कभी होती है। यह छाले गालों के अंदर, जीभ पर और होंठों के अंदर की तरफ होते हैं। यह सफ़ेद या लाल घाव की तरह दिखाई देते हैं। यह ऐसी तो कोई बड़ी समस्या नहीं है, पर यह बहुत ही कष्टदायक होती है। छालों की वजह से मुंह में जलन तथा कुछ भी खाने में परेशानी होती है तथा कई बार मुंह से खून भी निकलता है। समय पर इसका इलाज न कराने से यह कभी-कभार कैंसर का कारण भी बन जाता है। आयुर्वेद में मुंह के छालों की समस्या को मुखपाक कहा गया है। अधिक तीखा पेट की खराबी या कब्ज होने पर यह स्थिति देखी जाती है। इसमें जलन तथा कुछ भी खाने में बहुत कठिनाई होती है। मुंह में छाले पित्त दोष होने के कारण होता है। आयुर्वेदिक उपचार के द्वारा पित्त दोष को संतुलित करके छालों का आना कम किया जाता है। मुंह के छाले छोटे और बड़े दोनों प्रकार के होते हैं। कारण के आधार पर ये दो प्रकार के होते हैं। एप्थस छाले, यह पेट की खराबी, तीखा भोजन या अन्य उपरोक्त कारणों से होने वाले छाले हैं। यह किसी बीमारी के कारण और दूसरों के कारण फैलते नहीं है। बुखार के छाले, यह होंठों के आसपास हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस के कारण होते हैं। जैसा कि हमने पहले ही बताया है कि पित्त दोष के असंतुलन के कारण मुंह में छाले पड़ते हैं। इसके अलावा मुंह के छाले पड़ने के और भी कारण होते हैं, जिन्हें हम इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक साझा करेंगे। सबसे पहले पेट की खराबी या कब्ज की वजह से होते हैं। नंबर दो, दांतों को कड़क बालों वाले ब्रुश से साफ करना या चबाते समय गलती से गाल का कट जाना। नंबर तीन, हेलिकोबैक्टर पाइलोरी नामक बैक्टीरिया की मौजूदगी की वजह से। नंबर चार, vitamin B twelve, zinc, folic acid और आयरन की शरीर में कमी होना। नंबर पाँच, अत्यधिक तला भुना एवं मिर्ची मसाले वाला भोजन। नंबर छः, महिलाओं में मासिक धर्म के समय होने वाले हार्मोन्स में बदलाव के कारण। नंबर सात, टूथपेस्ट या माउथ वॉश का प्रयोग करना जिसमें सोडियम लॉरिल सल्फेट मौजूद हो। नंबर आठ, कुछ लोगों में किसी विशेष खाद्य सामग्री के प्रति संवेदनशीलता या एलर्जी देखी जाती है, जैसे अंडा, स्ट्रॉबेरी, नट्स या तीखा भोजन। नंबर नौ, एस्पिरिन या अल्कोहल जैसे रसायन हमारे मुंह के श्लेष्मा झिल्ली के संपर्क में आने से उसको परिगलित करते हैं, जिससे यहाँ छाले बन सकते हैं। नंबर दस, इसके अलावा कुछ बीमारियों के कारण भी मुंह में छाले पड़ते हैं। नंबर ग्यारह, लंबे समय से कब्ज की समस्या रहने वालों में बार-बार मुंह के छाले हो जाते हैं।
नंबर बारह, आंत्र के रोग जैसे क्रोन रोग और अल्सरेटिव कोलाइटिस होने पर। नंबर तेरह, सीलिएक रोग नामक आंत्र विकार, इसमें व्यक्ति को ग्लूटेन के प्रति संवेदनशीलता होती है। ग्लूटेन अनाज में पाया जाने वाला एक प्रोटीन है। नंबर चौदह, रोग प्रतिरोधक क्षमता इम्यूनिटी पावर का कमज़ोर होना। नंबर पंद्रह, एच आई वी होना जिससे रोगों से लड़ने की क्षमता कम हो जाती है। मुंह के छालों से बचने के लिए आहार और जीवन शैली में बदलाव लाने की ज़रूरत होती है। मिर्च एवं अधिक मसाले युक्त खाने से परहेज करें। बहुत ज़्यादा च्युइंगम चबाने की आदत के कारण भी मुंह में छाले होते हैं, अतः इससे बचें। विटामिन सी से युक्त फलों एवं सब्जियों का सेवन करें। दूध से बने खाद्य पदार्थ जैसे दही, मक्खन, पनीर और दूध का अधिक सेवन करें ताकि शरीर में विटामिन बी की कमी ना हो, जो कि छाले होने का एक कारण है। भोजन के साथ सलाद के रूप में कच्चे प्याज का इस्तेमाल करें। पोषक तत्वों से युक्त आहार करें क्योंकि vitamin B six, folic acid, zinc, iron की कमी की वजह से भी छाले होते हैं। प्रतिदिन सात से आठ गिलास पानी पिएं। कब्ज की समस्या से बचाव करें, इसलिए भोजन में रेशेदार सब्जियों एवं फलों का सेवन करें। ग्रीन टी का सेवन करें। मुंह की सफाई का विशेष ध्यान रखें। दांतों की सफाई नरम बालों वाले टूथब्रश से करें। आमतौर पर मुंह के छालों के कष्ट से राहत पाने के लिए लोग घरेलू उपचारों का ही पहले सहारा लेते हैं। अगर ठीक नहीं हुआ तो ही डॉक्टर के पास जाते हैं। चलिए इन घरेलू उपचारों के बारे में जानते हैं इस वीडियो में। हम सबसे पहले बात करते हैं शहद और मुलेठी के पेस्ट की। शहद में मुलेठी का चूर्ण मिलाकर इस लेप को मुंह के छालों पर लगाएं और लार को मुंह से बाहर टपकने दें। अब हम बात करते हैं कत्था की। कत्था मुंह के छालों के लिए बहुत लाभकारी है। कत्था मुलेठी का चूर्ण और शहद मिलाकर मुंह के छालों पर लगाएं। इसके अलावा अमरूद के मुलायम पत्तों में कत्था मिलाकर इसे पान की तरह चबाएं। अब हम बात करते हैं कुल्ला करने की। कुल्ला मुंह के छालों को ठीक करने में बहुत लाभकारी होता है। बस कौन सा सामग्री किसके लिए फायदेमंद साबित होगा यह इंसान के प्रकृति पर निर्भर करता है। नींबू पानी में शहद मिलाकर इससे कुल्ला करें।
एक कप पानी में एक चम्मच धनिया पाउडर मिलाकर उबालें। पानी ठंडा होने पर इससे दिन में तीन से चार बार कुल्ला करें। छालों में होने वाली जलन को कम करने के लिए ग्लिसरीन में हल्दी का पाउडर मिलाकर छालों पर लगाएं और 20-25 मिनट बाद कुल्ला कर लें। जामुन की छाल का काढ़ा बनाकर गरारे करें। जायफल का काढ़ा बनाकर इससे दिन में पाँच से छः बार कुल्ला करें। 30 ग्राम बरगद की छाल को एक लीटर पानी में उबालकर गरारे करने से मुंह के छाले ठीक हो जाते हैं। अब हम बात करते हैं तुलसी की। दिन में दो बार तुलसी के चार पांच पत्ते चबाकर खाएं। अब हम बात करते हैं शहद और इलायची की। शहद और इलायची का पाउडर मिलाकर छालों पर लगाएं। अब हम बात करते हैं चमेली की। चमेली के पत्तों को पीसकर उसके रस को छालों पर लगाने से छाले कम हो जाते हैं। अब हम बात करते हैं आंवला इलायची सौंफ मिश्री के चूर्ण की। 20 ग्राम आंवला, 10 ग्राम सौंफ, 5 ग्राम सफ़ेद इलायची और 25 ग्राम मिश्री को कूटकर चूर्ण बना लें। इसे आधे ग्राम की मात्रा में दिन में दो बार पानी के साथ लें। अगर बार बार मुंह में छाले आ रहे हैं या घाव ठीक न होकर अवस्था बद से बदतर होता जा रहा है तो डॉक्टर के पास जाने में देर नहीं करना चाहिए। तो ये थे मुंह के छालों से संबंधित जानकारी जो हमने इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक साझा किए हैं। हमें उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।